Assalamualaikum, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही healthy breakfast की रेसिपी लेकर आई हूँ। आप इसे breakfast में भी यूज़ कर सकते हो, टी टाइम स्नैक्स के तौर पे आप इसे यूज़ कर सकते हो, और इवन कि अगर आप लोग वेट लॉस भी कर रहे हो तब भी आप इसे यूज़ कर सकते हो, क्योंकि हम लोग इसके अंदर कोई आर्टिफिशियल जो फ्लेवर है ना चीनी का, मीठे मीठे का, वो यूज़ नहीं करेंगे। फिर भी ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी बन के तैयार होगी। इसके अंदर हम लोग ऐसी ऐसे इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करेंगे ना कि एजिड लोगों के लिए, बड़े लोगों के लिए, बच्चों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए, टीनेजर्स के लिए, सबके लिए ही ये रेसिपी बहुत ही कमाल की साबित होने वाली है। मोती के दानों के साथ मिलकर ये रेसिपी हमारी बनेगी। आपके अंदर विटामिन डी की कमी है, कैल्शियम, मिनरल्स की कमी है, तो ये रेसिपी आपकी तमाम कमियों को दूर कर देगी। बस आपने सिर्फ एक काम करना है कि वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखना है, ताकि आप ये मज़ेदार सी रेसिपी अपने घर में बनाकर एंजॉय कर सकें। यहाँ पे सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक प्यारे से पैन में मैं शामिल करूँगी तीन कप दूध का बॉयल किया हुआ मिल्क है। ये फ्रिज में रखा हुआ था, मैंने बस इसे बॉयल दिलवा के ना फ्रिज में रख दिया था। अब ये इसे पैन में शामिल करेंगे और इसे अब आपने ना एक मरतबा फिर से बॉयल दिलवा लेना है। जैसे इसे यहाँ पे बॉयल आ जाएगा, दो टेबल स्पून यहाँ पे मेरे पास है ड्राई मिल्क का पाउडर, ये ये मैं दूध में शामिल कर दूँगी। आपने बस टी वाइटनर नहीं लेना है, यानी जिससे हम लोग एवरीडे वगैरह चाय बनाते हैं वो आपने नहीं लेना है। एक पैकेट आपने नीदो नीडो बुनियाद का वो इसके अंदर शामिल कर देना है। ये शामिल कर देंगे। जब जैसे ही आपने इसके अंदर ड्राई मिल्क का पाउडर शामिल करना है, साथ के साथ आपने इसे मिक्स करते रहना है। इससे क्या होगा, दूध ना बहुत ही क्रीमी टेक्सचर का बन के तैयार होगा और इसके अंदर फिर हमें कोई खोया मलाई वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ड्राई मिल्क का पाउडर शामिल करने के बाद तीन से चार मिनट तक आपने इसे मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर पका लेना है। साथ के साथ आपने चम्मच हिलाते रहना है। तीन से चार मिनट के बाद जब यहाँ पे आपका जो दूध है वो कंसिस्टेंसी में ठीक होने लग जाएगा, आपको पता चल जाएगा। इसे आपने एक बाउल में निकाल के ठंडा कर लेना है। इसे रूम टेम्परेचर पे ही आपने ठंडा करना है, लेकिन अगर आपको जल्दी है तो आप फ्रिज में भी रख सकते हो, लेकिन मैं इसे एक बाउल में निकाल कर तो ठंडा होने के लिए किचन में ही छोड़ दूँगी, क्योंकि जो मौसम है वो काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है। जब तक ये यहाँ पे ठंडा हो रहा है, उसी पैन को मैंने धो के वॉश कर लिया और इसके अंदर मैंने ना खुला पानी ले लिया तकरीबन पाँच से छः ग्लास। इसको अब आपने बॉयल आने तक के लिए गर्म कर लेना है। जब तक यहाँ पे इसे बॉयल आ रहा है, मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ से इंट्रोड्यूस करवाती हूँ। ये है सागुदाना। मोती के दाने की तरह चमकदार ये सागुदाना अपने अंदर इतनी ग़िज़ाइयत रखता है ना कि अगर मैं इसके ऊपर सौ वीडियोस भी बना दूँ ना तो वो भी कम लगेंगी। ये बहुत ही हेल्दी होता है। पुराने ज़माने में जो लोग थे वो इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करते थे, तो उनकी स्किन भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी थी, उनके बाल भी बहुत ही ज़्यादा थिक लगते थे। अगर आप थर्टी प्लस हैं तो आप लोगों ने इसका इंटेक तो ज़रूर करना है, बच्चों को इसे बना के देना है। विटामिन डी का, कैल्शियम का ये बहुत ही अच्छा सोर्स है और ये बहुत ही ज़्यादा ग़िज़ाइयत से भरपूर होते हैं। विटामिन्स, मिनरल्स इसमें बहुत ही ज़्यादा मिकदार में पाए जाते हैं। सुबह के नाश्ते में अगर आप इसे इस रेसिपी के अकॉर्डिंग बनाकर यूज़ कर लेते हो ना तो आपको भूख भी नहीं लगेगी, आपकी जो ग़िज़ाई ज़रूरियात हैं वो भी पूरी हो जाएंगी। बहुत ही ज़बरदस्त हैं ये मोती के दाने हैं और इसे आप लोगों ने ज़रूर इनटेक करना है अपनी रोज़मर्रा की लाइफ में। तो अब इसको ज़रूर हिस्सा बना लेना है अपनी अपनी ज़िंदगी का। जैसे पानी को बॉयल आ जाएगा, इसके अंदर आधा कप साबूदाना मैं ऐड कर दूंगी। सात से आठ मिनट तक अब आपने इसे मीडियम आंच पे ना पका लेना है। जब तक इसकी ये जो वाइटनेस है ना वो ख़त्म नहीं हो जाती तब तक आपने ना इसे बॉयल कर लेना है। बहुत ही जब आप इसे बॉयल करोगे ना आपको पता चलेगा कितनी थिक थिक इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो होती जाएगी। तो ये कैल्शियम से भरपूर होता है। अगर आपको मेरी बात पे नहीं यकीन तो आप गूगल पे जाके सर्च भी कर सकते हैं कि साबूदाना के कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो जब तक यहाँ पे मैं इसे बॉयल दिलवा रही हूँ, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो मज़ीद हेल्दी रेसिपीज़ आने के लिए अभी जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर और कमेंट करना भी नहीं भूलना और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना है ताकि आगे आने वाली वीडियोस आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिले। सात से आठ मिनट हो गए हैं यहाँ पे मुझे इसे बॉयल करते हुए मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर, और जैसे ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट सा हो जाएगा ना तो आपने इसकी फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसे आपने ना एक छलनी में छान लेना है। इसके ऊपर जो नॉर्मल टेम्परेचर का पानी होता है ना, टैप वाटर, वो आपने इसके ऊपर से गुजार देना है ताकि इसका जो कुकिंग का प्रोसेस है ना वो रुक जाए। और इसे अब आपने एक साइड पे ठंडा होने के लिए रख देना है। अब यहाँ पे दूध हमारा देखिए अच्छे तरीके से ठंडा हो चुका है और हमारा जो इसकी कंसिस्टेंसी भी आप देखिए ना काफ़ी हद तक ठीक हो गई है। तो जब हमने साबूदाना बॉयल करके रखा हुआ है वो अब हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। दोनों चीज़ों को बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे ठंडा करने के बाद आपने ना मिक्स करना है। इसे मिक्स कर लेंगे यहाँ पे। और आपके पास जो भी सीजनल फ्रूट अवेलेबल है, यहाँ पे आजकल बनाना और जो एप्पल है ना उसका सीज़न है और बहुत ही सस्ते भी मिल जाती है, बिल्कुल भी महंगे नहीं है। एक बनाना को स्लाइस में कटिंग करके और हाफ एप्पल मैंने ले लिया, उसे क्यूब्स की शक्ल में कटिंग करके इसके अंदर शामिल करेंगे, मिक्स करेंगे। इससे क्या होगा, ये मज़ीद हेल्दी बन जाएगा, मज़ीद ग़िज़ाइयत से भरपूर बन जाएगा। आपने देखा होगा कि मैंने दूध में मीठा करने के लिए कुछ भी शामिल नहीं किया। तो यहाँ पे मेरे पास खजूरें हैं, जो चॉकलेट खजूर होती है, उसको मैंने इस तरीके से स्लाइस में कटिंग कर लिया, वो मैं इसके अंदर शामिल करूँगी। कुछ बादाम चॉप किए हुए शामिल करूँगी। और यहाँ पे मेरे पास है एक टेबल स्पून भरकर है चारों मगज़, वो मैं इसके अंदर शामिल करूँगी, जिसे खरबूजे के बीज भी कहते हैं, वो अब हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। इसे मिक्स करेंगे, इसे एक सर्विंग बाउल में शिफ्ट करेंगे और आपको इसकी फ़ाइनल लुक चेक करवाएंगे। देखिए कितना क्रीमी सी कंसिस्टेंसी का जो हमारा ये हेल्दी सा breakfast है ना वो बन के तैयार हुआ है। इसके ऊपर कुछ जो खजूरें स्लाइस में कटी हुई हैं वो मैं शामिल कर दूंगी, बादाम भी इसके ऊपर शामिल कर देंगे और चारों मगज़ जो जो कि मेरे पास हैं वो भी मैं इसके ऊपर सजा दूंगी। एज आ सिंपल ये अगर आप दूध और साबूदाना बना के भी यूज़ कर सकते करते हो ना तो ये बहुत ही कमाल का बन के तैयार होगा। आप इसके अंदर किशमिश का इस्तेमाल करते कर सकते हो मीठा करने के लिए, आप इसके अंदर शहद का इस्तेमाल कर सकते हो। खजूरें जो हैं वो बिल्कुल कुदरती तौर पे मीठी होती हैं, एप्पल भी मीठा होता है, जो इसमें हमने बनाना यूज़ किया है वो भी, उसमें भी काफ़ी मिठास होती है।
तो इसलिए मैं यहाँ पे चीनी का इस्तेमाल तो बिल्कुल भी नहीं करूँगी। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह हमारे हेल्दी से breakfast की फ़ाइनल लुक कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है। डाइटिंग वालों के लिए भी ये एक बहुत ही कमाल की रेसिपी है। आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसके हेल्थ बेनिफिट्स तो बहुत ही ज़्यादा हैं। बच्चों को आपने इसका इंटेक ज़रूर करवाना है, अपने बुज़ुर्गों को, बड़ों को भी इसका इंटेक करवाना है, टीनेज के लिए भी बहुत ही कमाल की रेसिपी है। तो आप लोगों ने मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में आकर बताना भी है कि आपको मेरी ये यमी यमी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।